किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे youtube channel farmer friends में। आज हम बात करने वाले हैं कि आलू की फसल में चमत्कार का स्प्रे कब करें और चमत्कार का स्प्रे करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और आलू की फसल में चमत्कार दवाई का कितनी मात्रा में उपयोग करना चाहिए और मार्केट में किस रेट में ये मिलती है। जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए आए हुए हैं तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, पास वाली घंटी को ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल सके। किसान भाइयों, बात करते हैं चमत्कार दवाई की, तो ये गाड़ा कंपनी का एक pgr है। इसकी बात करें तो इसमें टेक्निकल होता है, मैपिक्वाइट क्लोराइड पाँच परसेंट टेक्निकल होता है। इसके फ़ायदे की बात करें तो आलू की फसल में इसका स्प्रे करने से जो हमारे कंदों का आकार है वह कंदों की संख्या बढ़ बढ़ाने का काम करता है। जैसे ही हम चमत्कार दवाई का स्प्रे करते हैं तो जो हमारे पौधों की अनुवांशिक तरीके से जो बेल का विकास हो रहा है ये उसको रोक देता है, जिससे हमारा पौधा जो न्यूट्रिएंट्स बेल को बढ़ाने में दे रहा होता है तो इस pgr से वे बेल को न्यूट्रिएंट देने बंद कर देता है, जिससे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वे ऊपर बेल के बजाय नीचे की ओर देने लगता है, जिससे हमारे आलू के कंदों की संख्या में वृद्धि होती है और साइज भी बढ़ता है। और इस pgr का स्प्रे करने से आलू एक समान बढ़ते हैं, कोई छोटा बड़ा नहीं होता है। किसान भाइयों, कंपनी का कहना है कि इसका स्प्रे करने से हमारे आलू की पैदावार में 25 से 30 परसेंट तक की वृद्धि हो जाती है। इसकी मात्रा की बात करें तो आप चमत्कार दवाई को 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन जब आलू की अवस्था 55 से 60 दिन की हो और उस समय पर कर सकते हैं, या 70 से 75 दिन की जब भी इसका आप स्प्रे कर सकते हैं, उस समय पर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। अगर आप आलू की फसल में दो बार इसका स्प्रे कर देते हो तो ये बहुत ही तेज़ी के साथ आलू का आकार व कंदों की संख्या बढ़ाने में और एक समान आलू निकालने में इसका रिज़ल्ट आलू की फसल में देखने को मिलता है। इसकी कीमत की बात करें तो इस चमत्कार pgr की एक लीटर की कीमत मार्केट में नौ सौ पचास रुपये से लेकर एक हज़ार रुपये तक मिल जाएगी। अगर आप इस साल चमत्कार pgr का स्प्रे अपनी आलू की फसल में 55 से 60 दिन या 70 से 75 दिन की अवस्था में करते हैं तो आपको इसके बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर कोई किसान भाई किसी और खेती के बारे में जानना चाहता हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूं इस वीडियो में जो भी जानकारी दी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और किसान भाइयों के पास शेयर करें, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि खेती से जुड़ी सारी जानकारी आपको मिल सके।